आज तो बहुत मज़ा आएगा आज तो मेरा बर्डे है हैपी बर्डे रिंकी बिटिया हैपी बर्डे रिंकी मम्मी आज तो बहुत मज़ा करूंगी हाँ बिटिया आज मैं बहुत बड़ा केक काटूंगी और मैं अपने सभी दोस्तों को टोफी बाटूंगी अंकल आज मेरा बर्डे है मैं अपने सभी दोस्तों को टौफी बाटूंगी अच्छा बिटिया बताओ कितनी टौफी दो अंकल मुझे पचास टौफी दे दो रिंकी तु पचास टौफी का क्या करेगी तेरे तो सिरफ दो दोस्त है मम्मी मैं दो टौफी अपने दोस्त को दूँगी बाकी सभी मैं खुद खा जाऊंगी टौफी वाले भाईया ऐसा करो सिरफ दस टौफी दे दो ठीक है बाबी जी ये लो रिंकी गोलू सुनो मैं घर जा रही हूँ तुम टौफी बाट कर घर आ जाना रिंकी तुम इतनी सारी टौफी लेकर कहा जा रही हो रोकी आज मेरा बर्डे है इसलिए मैं सबको टौफी बाट रही हूँ ये लो एक टौफी तुम भी लो रिंकी मुझे एक टौफी नहीं चाहिए मैं तो सारी टौफी ले लूँगा रोकी ये तुम क्या कह रहे हो, तुम सारी टौफी ले लोगे, फिर मेरे पास तो कुछ भी नहीं बचेगा रिंकी चुप चाप सारी टौफी मुझे दे दो मैं नहीं दूँगी, ये मेरी टौफी है ये लो मैंने तो चीन ली, क्या कर लोगी तुम रोकी तुम बहुत बुरे हो क्या हुआ तुम क्यों रो रहे हो मम्मी रोकी ने हमारी सारी टोफी छीन ली क्या उस नलायक ने सब कुछ ले लिया चल मैं उस नलायक को अभी बताती हूँ आ आंटी आप यहाँ पर क्यों रे रोकी, तुने रिंकी की सारी टोफी छीन ली अंटी, रिंकी तो मेरी बहुत अच्छी दोस्त है ये ले रिंकी, अपनी सारी टोफी वापिस ले रोकी अगर तुने आगे से ऐसा किया, तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा ठीक है अंटी रिंकी चलो तोफी तो आ गई अब मैं तुम्हारे लिए केक लेकर आता हूँ हाँ जल्दी लेकर आओ रिंकी ये देख कितना अच्छा केक है हाँ गोलू इस केक को काटने में तो बहुत अच्छा लगेगा केक काटने से पहले अपने दोस्तों को तो बुला कर आओ हाँ मम्मी मैं अभी जाती हूँ और रिया को बुला के आती हूँ रिंकी वो देख रिया वहाँ पर है हाँ गोलू रिया चलो आज मेरा बर्डे है केक काटने चलते है रिंकी मैं भी तुम्हारे बर्डे पर आऊंगा रोकी मैं तुझे घर नहीं बुलाऊंगी क्योंकि तुने मेरी सारी टौफी शीन ली रिंकी मुझे माफ कर दे अच्छा ठीक है पर जल्दी चलो हैपी बर्डे टू यू हैपी बर्डे टू यू हिपी बर्डी टू यू रिंकी मैं तुमारे उपर पूरा केक लगा दूँगा नहीं गोलू ऐसा मत करना भागो